आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
अब हम स्टार्ट करेंगे chapter six of macro economics जिसे हम कहते हैं ओपन इकोनॉमी मैक्रो इकोनॉमिक्स आज हम इसका components of balance of payments वाला पार्ट करेंगे, जिसमें हम हमारा सबसे ज़्यादा फोकस होगा वो होगा CAPITAL ACCOUNT. CAPITAL ACCOUNT क्या होता है? CAPITAL ACCOUNT balance of payment का रिकॉर्ड करता है वो सारी ट्रांजैक्शंस जो एक residence of a country and rest of the world के बीच में होती हैं, जो क्या कॉज करती हैं, जो कॉज करती हैं एक चेंज किसमें, एसेट्स में या लाइबिलिटीज़ में of residence of a country या उसकी गवर्नमेंट में। ये जो अकाउंट है इसकी जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं वो रिलेटेड होती हैं क्लेम्स से एंड लाइबिलिटीज से एंड फाइनेंशियल नेचर की होती हैं। इसमें जो हमारा एग्जाम्पल आता है वो आता है मनी का, स्टॉक्स का, bonds and government debt. CAPITAL ACCOUNT किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है? CAPITAL ACCOUNT यूज़ करा जाता है डेफिसिट फाइनेंस करने के लिए करंट अकाउंट का, या जितना भी सरप्लस है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए ऑफ करंट अकाउंट। अब हम देखेंगे कंपोनेंट्स ऑफ करंट अकाउंट। जो करंट अकाउंट के जितने भी कंपोनेंट्स हैं वो अब हम डिस्क्राइब करेंगे, जिसमें जो सबसे पहला जिस पे हम फोकस करेंगे वो होगा borrowing and lending to and from abroad. Borrowing and lending to and from abroad क्या इंक्लूड करता है? वो इंक्लूड करता है वो सारी ट्रांजैक्शंस जो किससे रिलेटेड होती हैं, बोरोइंग से फ्रॉम अब्रॉड, जो कि अब्रॉड से करी जाती हैं, और ये कौन करता है? Private sector, government and etcetera. जो रिसीट्स होती हैं इन सारे लोन्स की एंड जो रीपेमेंट होती है इन लोन्स की जो फॉरेनर्स करते हैं, ये कहाँ रिकॉर्ड होती हैं? ये रिकॉर्ड होती हैं on the positive side, that is the credit side. जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं लेंडिंग की, पहले हमने बोरोइंग की बात करी, अब हम लेंडिंग की बात कर रहे हैं। जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं लेंडिंग की जो किसे करे जाते हैं, जो इंडिया करती है अब्रॉड, और इंडिया में कौन-कौन करता है, जो करी जाती हैं प्राइवेट इन्वेस्टर्स करते हैं और गवर्नमेंट करती हैं। जो लेंडिंग करी जाती है अब्रॉड एंड जो रीपेमेंट है लोन्स की उसको रिकॉर्ड किया जाता है नेगेटिव या डेबिट साइड पर। उसके बाद जो हम देखते हैं वो हम देखते हैं investments to and from abroad. इसमें हमारा क्या इंक्लूड होता है? Investment to and abroad include करती है investments by the rest of the world, जो किसमें करे जाते हैं। अगर इन्वेस्टमेंट बाकी सारी कंट्रीज कर रही हैं तो वो करेंगी शेयर्स में, इंडिया की कंपनीज के शेयर्स में, या रियल एस्टेट में, इंडिया का जितना भी रियल एस्टेट है उसमें, या ऐसे ही कुछ और चीज़ों में। ये जो इन्वेस्टमेंट होती है जो अब्रॉड से आती है, ये कहाँ रिकॉर्ड करी जाती है? ये रिकॉर्ड करी जाती है पॉजिटिव यानी कि क्रेडिट साइड पे, क्योंकि ये क्या हमारी कंट्री में ला रहे हैं, फॉरेन एक्सचेंज इनके थ्रू हमारी कंट्री में आता है। इसके अलावा जो इन्वेस्टमेंट्स हम इंडियन रेजिडेंट्स करते हैं, कहाँ करते हैं? शेयर्स में करते हैं फॉरेन कंपनीज की, रियल एस्टेट में करते हैं बाहर की, एक्सेट्रा। ये जितनी भी इन्वेस्टमेंट होती है जो अब्रॉड करी जाती है, ये रिकॉर्ड करी जाती है नेगेटिव या डेबिट साइड पे। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि ये हमारी कंट्री से आउटफ्लो ऑफ फॉरेन एक्सचेंज में रिजल्ट करती हैं। ये जितनी भी आइटम्स हैं ये फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट में आती हैं। इसके बाद हम पढ़ते हैं change in foreign exchange reserves. जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं ये क्या होते हैं? ये फाइनेंशियल एसेट्स होते हैं गवर्नमेंट के, जो किन के पास होते हैं? सेंट्रल बैंक के पास होते हैं। जित कोई भी अगर चेंज होता है या जितना भी चेंज होता है रिजर्व्स में, वो किस तरीके से सर्व किया जाता है? वो सर्व करता है as a financing item India के बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में। सो, अगर कोई भी विड्रॉल किया है हमने किसमें से, रिजर्व्स में से, तो ये कहाँ रिकॉर्ड किया जाता है? पॉजिटिव या क्रेडिट साइड पे। एंड अगर कोई भी एडिशन करी जाती है इन रिजर्व्स में तो ये रिकॉर्ड किया जाता है नेगेटिव या डेबिट साइड पे। इस वक्त हमें ये नोट करना बहुत ज़रूरी है कि जो चेंज होता है रिजर्व्स में वो रिकॉर्ड किया जाता है CAPITAL ACCOUNT में, एंड रिजर्व्स की बात नहीं, हम चेंज इन रिजर्व्स की रिकॉर्डिंग की बात कर रहे हैं। Foreign direct investment. Foreign direct investment किसको रेफर करता है? ये रेफर करता है परचेज ऑफ एसेट में, जिससे डायरेक्ट कंट्रोल मिल जाता है जो परचेज करता है उस एसेट को, उस पर्सन को डायरेक्ट कंट्रोल मिल जाता है एसेट पे। जैसे अगर कोई परचेज करे लैंड को या बिल्डिंग को तो उसको पूरा राइट मिल जाता है उस लैंड को या बिल्डिंग को कंट्रोल करने का। Portfolio investment. Portfolio investment refer करती है परचेज ऑफ एन एसेट को सच that जिससे कि कोई भी डायरेक्ट कंट्रोल नहीं दिया जाता, जो भी परचेजर होता है उस एसेट के उसको कोई भी डायरेक्ट कंट्रोल नहीं दिया जाता। फॉर एग्जाम्पल जैसे परचेज ऑफ शेयर्स, अगर कोई किसी की कंपनी के शेयर्स को परचेज करता है तो उसको डायरेक्ट कंट्रोल नहीं दिया जाता कंपनी पर। ये फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट भी इंक्लूड करता है। Components of capital account. Capital account के कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं? CAPITAL ACCOUNT के components investments, external borrowing and external assistance होते हैं। इन्वेस्टमेंट को हम फर्दर क्लासिफाई करते हैं डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में, जैसे हमने अभी देखा, या पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में हमारे पास जो एग्जाम्पल्स हैं वो होते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के, इक्विटी कैपिटल री इन्वेस्टेड के, earnings and other direct capital flows. यहीं पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में जो हमारे एग्जाम्पल्स होते हैं वो होते हैं foreign institutional investment, offshore funds के। इसके बाद अगर हम एक्सटर्नल बोरोइंग्स को देखें तो इसमें हमारा एग्जाम्पल्स आते हैं external commercial borrowings and short term debt. External assistance में अगर हम देखें तो इसके एग्जाम्पल्स हमारे पास हैं government aid, inter governmental, multilateral and bilateral loans. Balance on capital account. जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं जो लीड करती हैं किसमें, इनफ्लो ऑफ फॉरेन एक्सचेंज में, जैसे receipt of loan from abroad, sale of assets या shares in foreign countries etcetera. ये कहाँ रिकॉर्ड करी जाती हैं? ये रिकॉर्ड करी जाती हैं क्रेडिट या पॉजिटिव साइड किसके, CAPITAL ACCOUNT के। सिमिलरली वो ट्रांजैक्शंस जो किसमें लीड करती हैं, जो रिजल्ट करती हैं आउटफ्लो ऑफ फॉरेन एक्सचेंज में, जैसे repayment of loans, purchase of assets या shares in foreign countries etcetera, ये रिकॉर्ड करी जाती हैं नेगेटिव या डेबिट साइड पर।
जो नेट वैल्यू होती है क्रेडिट एंड डेबिट बैलेंसेस की, उसे the balance on capital account कहते हैं। Surplus in capital account. Surplus in capital account तब आता है जब क्रेडिट आइटम्स ज़्यादा होती हैं किससे? डेबिट आइटम से। वो इंडिकेट करता है net inflow of capital. Deficit in capital account. Deficit in capital account तब अराइज होता है जब डेबिट आइटम्स ज़्यादा होती हैं क्रेडिट आइटम्स से एंड वो इंडिकेट करता है net outflow of capital.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।